पूम नमस्षिवाये आस्तिक और धन एस्वरे से युक्त होते हैं ऐसे जातक असपस्टवादी हिमती मगर भावुक और नेत्रित करने की प्रबल छमता वाले होते हैं ऐसे जातक उचस्तर की आजीविका पाने वाले उद्यमी और अन्वेशन के कारियों में रूची रखने वाले भी होते हैं यद के जन्मे जातकों की 27 दिन बाद पुना उसी नक्षत्र में गंड मुल्शान्ती करानी चाहिए मेश राशी वाले जातकों के मन में चल रहे अंतरद्वन्द मानसिक उथल पूथल और भ्रमात्मक इस्तिकी से राहत मिलेगी चंद्रमा पांचमे घर में चल रहे हैं आपकी कोशिस और आत्मिश्वास से रचनात्मक प्रया सार्थक होंगे कार्गिक छमता बढ़ेगी और नई कारियोजनाओं का बिस्तार होगा साजेजारी सफल रहेगी और आर्थिक लाव बना रहेगा खुशाली और पारिवारिक प्रयना बनी रहेगी अच्छे कामों में पूजी निवेस और बच्चों के भावी से पर खर्च की संभावना भी बनती है कुछ मामलों में आलास या अवरोध की इस्थिती पैदा हो सकती है बिद्यार्थी उर्जावान महसूस करेंगे और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा चंद्रमा आज ब्रिश रासी से चौथे भाव में चलना है आपकी सक्रियता और कारे चमता ब्यावसाईक उद्देश के साथ ही साथ घर ग्रियस्ती के रचनात्मक कारियों के प्रती भी केंदित रहेगी थोड़ी बहुत रुकाउटों के बावजूद भी आप अपने लक्ष को हासिल कर लेंगे बहुत धिक चमता और प्रभाव रिच्छा सक्दी आपके हर काम को आसान और सुविधा जनक रूप से बदल देंगे नई कारियों जिनाव का प्रस्ताव मिल सकता है बिद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धोगा संतान संबंधी चिंता दूर होगी मांगली कारिकरम के लिए समय अनकूल रहेगा और उस्वास संबंधी आवशक सावधानी बनाए रखे मित्धुन राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धोगा भावनात्मक लगाव बढ़ेगा सामाजिक प्रतिष्ठा में बिद्धी होगी ब्यावसाइक वक्ष की अनकूलता बनी रहेगी सासन सताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा आपके प्रयास और आत्मिश्वास से आर्थिक निवेस के कई लावकारी योजनाएं सामने आएंगी पारिवारिक प्रेरणा और पत्नी की सलाह लावदायक सीद्ध होगी स्वास समंदी सावधानी रखनी चाहिए सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी संतान समंदी सुख समाचार मिल सकता है और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा करकराश के जातक मानसिक रूप से खुश और उपसाहित महसूस करेंगे भ्रमात्म की स्थिती खत्म होगी आर्थिक लाव के कई अवसर मिलते जाएंगे सामाजिक मानप्रतिष्ठा बढ़ी रहेगी और सम्मानित किये जाएंगे चंदरमा के केतु के नक्षत्र में होना और सुक्र का सायोग आर्थिक उन्नती और कारी योजनाओं के विश्थार में सहायक होगा संतानवा आर्थिक वक्ष अनकूल है सिक्षाप्रत योगिता के छेत में सफलता मिलेगी साज्येदारी के कामों में सावधानी अप्रिक्षित है सत्रू पक्ष हावी रहेगा मगर पारिवारिक सुक संतुष्टी महसूस करेंगे सिंग राशी के जातक मानसिक रूप से उर्जावान महसूस करेंगे और रचनात्मा क्रिया सीलता बनी रहेगी मगर स्वास संबंदी सावधानिया रखनी चाहिए खास तोर से पेट संबंदी मामलों में दिक्कत हो सकती है व्यावसाईक अनुकूलता बनी रहेगी और नय लक्ष निर्धारित होंगे संबंदीत मामलों में अचानक यात्रा का योग बनता है आर्थिक निवेश के लिए समय अनुकूल है परिवार में आनंद और खुशी का माहौल बना रहेगा नीजी संबंद प्रगाड होंगे वयवाहिर मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा घरेलू संसाधनों में व्रिद्धी होगी और शिक्षा प्रतियोगिता में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी परियास जारी रखें कन्या राशी के राशी स्वामी बुध्ध 11 भाव में राहू के साथ चल रहे हैं और चंद्रमा 12 भाव में सुक्र के साथ अतियात्म विश्वास महसूस होगा और बाद बाद पर तर्ख करने की प्रवृति बड़ी रहेगी मगर व्यावसाईक मामलों में सुधार का दोर जारी रहेगा भाविस में अपने कारे छेत में सफल रहेंगे सकारात्मक प्रयास से प्रोन्नती के अवसर मिलेंगे मित्रों वा सहयोगियों से अनिकूलता बनी रहेगी आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा धर्म कर्म और मित्रों पर खर्क संभावित है संतान संबंधी चिंता अभी बनी रहेगी शिक्षाप्रत जोगता में प्रयास चारी रखे और स्वास संबंधी सावधानी बनाए रखे तूला राशी के जातकों के रूके हुए काम संपन्ध होंगे धार्मिक भावना में विध्धियोगी भाग्यवस काम अच्छे होंगे मगर मन का अंतरदंद आपके कारे छेत्र और उर्जा अस्तर को प्रभावित करता रहेगा चंद्रमा केदू के नक्षत में चल रहे हैं अच्छे काम में बित्य निवेश के लिए सहयोग मिलता जाएगा मगर व्यावसाई का अनिमीत ताएं, संभावित हैं इसका आपको ध्यान दखना चाहिए आर्थिक लेंदेन वा महत्पूर्ण कागजातों को ध्यान से पढ़कर उसका निप्टारा करना चाहिए संतान संबंधी अनिकुलता बनी रहेगी अध्यान अध्यापन में आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा प्रयास जारी दखें बिष्चिक राशी वाले जात्मों के मन का अंतरदंद कम होगा और मानसिक शांती मिलेगी उर्जा अस्तर में विध्धी होगी और कारिछिद्र के विकास और उत्थान की मानसिक्ता बनी रहेगी जिसमें सरकारी भी भाग और सरक अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा नविन कार्योजनाव और साज़ेदारी के लिए समय अनकूल है अपनी क्रियासीलता को हर हाल में बरकरार रखें सिख्षा प्रजयोगिता में मेहनत करनी पड़ेगी आर्थिक पक्ष सामान रहेगा, पारिवारिक दाईतों के प्रती चिंता बढ़ेगी, नीजी मामलों में बाधाव और रुकावट संभावित है, और वैवाहिक मामलों के लिए आज का समय अनकूल रहेगा धनुराशी वाले जातकों के लिए आर्थिक पक्ष मजबूत होगा, ब्यावसाइक संसाधनों में बिद्धी होगी, रुके हुए सरकारी कामकाज संपन्ध होंगे और लाव की इस्तिती बनी रहेगी, बौधिक चमता का विकास होगा और पारिवारी कुरेना लाव दायक रह में आएंगे, साजेदारी सफल रहेगी, मगर स्वास संबन्धी साफधानी रखनी चाहिए, और वीवादों के निप्टाने का योग बनता है, शिक्षा प्रत्ययोगता में सफलता मिलेगी और संतान संबन्धी मामलों में सहयोग मिलता रहेगा, धार्मिक भावना में पित साजेदा बढ़ेगी और प्रसंशा के इपात्र बनेंगे, सासन सब्ता और अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, उन्नती का दोर जारी है, कारिछेद से संबन्धित यात्रा संभावित है, मगर कभी कभार संतान संबन्धी चिंता, मन में नकरात्मक भावों का आना, कार कारियों में रुकावट और आत्मिश्वास में कमी की संभावना भी बनती है, सिक्षा प्रज्योगिता में सफलता मिलेगी, साथ है ही अपने स्वास पर आवस्रक सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं कुमबरासि के जात्कों के लिए आज की सुरुवात द्रिठ आत्मिश्वास और सकारात्मक मानसिक प्रभाव से होगी, रचनात्मक प्रयासों में बृद्धी होगी, नई कारियों जनाओं में कुछ विश्वियों पर प्रयास सफल होगे, आर्थिक वक्स सहयोगी रहेगा धन समंधी मामलों में अचानक लाव संभाव है, साजेदारी सफल रहेगी और रुके हुए काम संपन होंगे, सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और सफलता संभावित है, और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा मीन राशी वाले जात्कों की दिन्चर्या सामाने रहेगी चंद्रमा के छठवे और के नक्षत्र में होने से मानसिक ब्यगरता नकारात्मक विचारों का पैदा होना और कारे छेत्र में लापरवाही की प्रवरित्ती बनी रहेगी आद्म विश्वास और सक्रियता प्रभावित होने से रचनात्मक कारियों में बाधा संभावित हैं हाला कि सुख संतुष्टी बनी रहेगी ब्यावसाईक अनकूलता और आर्थिक पक्ष आपकी क्रिया सीलता के अनुसार बना रहेगा विभागी अधिकारियों से सहयोग वाधान लाव मिल सकता है अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें साथी साथ स्वास संबंदी विशे सावधानी रखनी चाहिए आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए